Hello guys, how are you all? I hope you all are good. और यूजीसी की गाइडलाइंस आ चुकी हैं जिसका आप सभी को बेसब्री से इंतजार था। तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा पहले तो जो आपके एग्जामिनेशन की डेट्स, डेट्स इंपॉर्टेंट डेट्स हैं एग्जामिनेशन के बारे में, साथ ही आपके जो एकेडमिक सेशन है 2020 उसमें एडमिशन की डेट, एंट्रेंस exam की डेट्स, वो बहुत इंपॉर्टेंट डेट्स आ चुकी हैं। यूजीसी ने रिलीज़ कर दी है कि कैसे कैसे कॉलेजेस को अपने exam कंडक्ट करवाने हैं और एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले आपको इस वीडियो को सबसे ज़्यादा शेयर करना है, सारे स्टूडेंट्स के बीच में, सभी एस्पिरेंट्स के साथ इस वीडियो को शेयर करना है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। और चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। अब कल आया था, परसों आई थी एक कमेटी का रिकमेंडेशन, वो सारी रिकमेंडेशन को फुलफिलमेंट करते हुए यूजीसी ने अपनी गाइडलाइंस रिलीज़ कर दी हैं और एकेडमिक कैलेंडर की डेट्स आ गई हैं। सो, सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ आपके सेमेस्टर exam की डेट्स। काफ़ी डिले हो रहा था और फिर आ, आपके जो क्लासेस थी वो ऑनलाइन चली, यूट्यूब मतलब ऑनलाइन क्लासेस आप समझ सकते हैं आपके वेबसाइट पे या फिर आपको ऐप के थ्रू प्रोवाइड कराई जा रही थी। लेकिन अब क्या है, अब आपका exam के टाइम आ गए हैं, सेमेस्टर exam की टाइमिंग। तो यहाँ पे इन्होंने डेट रिलीज़ की है, आपकी क्लासेस चलनी है 31 मई 2020 तक। उसके बाद उस कमेटी ने भी रिकमेंड किया था कि जुलाई में exam कंडक्ट कराने हैं। उसके बाद जब जुलाई स्टार्ट होगा, सॉरी जून स्टार्ट होगा मई के बाद, जो जून स्टार्ट होगा उसमें आपके फाइनलाइजेशन ऑफ प्रोजेक्ट, इंटर्नशिप, जो भी आप सभी काम है, सिलेबस, इंटरनल असेसमेंट सब कंप्लीट करवा के आपके exam कराए जाएंगे। 15 जून के बाद आपके समर वेकेशंस पड़ेंगे, मतलब जो exam से पहले का ब्रेक मिलता है आपको प्रिपेयर करने के लिए, वो ब्रेक मिलेगा। और उसके बाद आपके जो exam कंडक्ट होंगे वो 1 जुलाई 2020 को होंगे। तो 1 जुलाई से 15 जुलाई 2020 तक exam कंडक्ट होंगे, टर्मिनल सेमेस्टर ईयर और इंटरमीडिएट सेमेस्टर ईयर, ठीक है। तो जो भी कॉलेज हैं जिनके, जिनमें सेमेस्टर मोड है, वहाँ पे उनके exam 1 जुलाई 2020 से आप ये कह सकते हैं कि 31 जुलाई 20 तक चलेंगे। ये था आपकी डेट्स एग्जामिनेशन की। फिर बात करेंगे कि रिजल्ट कब आएगा। तो रिजल्ट आपका नेक्स्ट मंथ, यानी कि जो हम 31 आपके जो फिनिश हो रही है एग्जामिनेशन डेट 31 जुलाई, वहाँ से आपके डेट लेके मतलब टाइम पीरियड है आपके टर्मिनल सेमेस्टर ईयर के आएंगे 31 जुलाई से लेके 14 जुलाई तक के बीच में। तो आपके जो रिजल्ट हैं ओवरऑल आपके जून से जुलाई से अगस्त तक के बीच में सारे रिजल्ट आ जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ रिकमेंड की थी आरसी कोहात कमेटी ने भी, जो मैंने अभी रिसेंटली वीडियो बनाई थी, वो सब आपने देखी होगी शायद, अगर नहीं देखी है तो जाइए उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके देखिए, उसमें क्या-क्या रिकमेंडेशन दी थी।
तो अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि एडमिशन के प्रोसेस के लिए एकेडमिक कैलेंडर 2020 का जो आ गया है, यूजीसी ने रिलीज़ कर दिए डेट्स, उसमें जो कमेटी ने रिकमेंड किया था कि आपको एडमिशन प्रोसेस अगस्त में स्टार्ट करना है और सितंबर तक चलाना है। तो थर्टी फर्स्ट अगस्त से, फर्स्ट अगस्त से स्टार्ट करके थर्टी फर्स्ट अगस्त तक चलेगा। और डॉक्यूमेंट सबमिशन जो मेथड है, मतलब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के साथ साथ डॉक्यूमेंट सबमिशन और भी जितनी भी चीज़ें हैं वो सब ऑनलाइन होंगी। तो आप देख सकते हैं एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होगा आपका फर्स्ट अगस्त से थर्टी फर्स्ट अगस्त के बीच में आपके रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चलेगा और जो भी ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना होगा आपको। फिर आपके जो कमेंसमेंट ऑफ क्लासेस हैं, मतलब जो अभी डीयू के या फिर किसी भी कॉलेज के फर्स्ट ईयर में स्टूडेंट हैं, सेकंड ईयर में स्टूडेंट हैं, तो वो लोग की क्लासेस फर्स्ट अगस्त से स्टार्ट हो जाएंगी। और जो फ्रेश बैच आएगा उसकी क्लासेस अगस्त नहीं सितंबर में स्टार्ट होंगी, फर्स्ट सितंबर 2020 में स्टार्ट होंगी। और एक कंडक्ट ऑफ एग्जामिनेशन फिर जैन में होगा। आप देख सकते हैं 2021 में जैन में आपके एग्जामिनेशन कंडक्ट होंगे। और फिर अगर दोबारा मतलब सब फर्स्ट जब अभी जैसे अभी फ्रेशर्स जो एडमिशन लेंगे उनके फर्स्ट सेमेस्टर चला जाएगा और फिर जब सेकंड सेमेस्टर स्टार्ट होना होगा तो वो आपका थोड़ा लेट स्टार्ट होगा, 27 जनवरी से 2020 में स्टार्ट होगा। ये सारे इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, आप इनको नोट डाउन कर लीजिए। आपकी जो एडमिशन की डेट्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल हैं, वो हैं first August twenty twenty and thirty first August twenty twenty. इसके बीच में आपको ये वन मंथ का टाइम मिलेगा आपके डॉक्यूमेंट सबमिशन के लिए, जो कि थर्टी सितंबर तक होगा। और आप इसी के बीच में आपके एंट्रेंस exam भी कंडक्ट होंगे यूनि नेशनल लेवल पे। तो वो वीडियो में मतलब एक आरसी कुहाद कमेटी वाली वीडियो बनाई थी मैंने, उसमें बहुत ज़्यादा डिटेल में मैंने बताया है कि क्या-क्या चीज़ें होंगी, तो आप उसको देख सकते हैं एक बार। और साथ ही इन इन, इन डेट्स को ध्यान में रखें और प्रिपेयर हो जाएं अपने एग्जामिनेशन के लिए, जिनके exam है अभी सेमेस्टर exam. एंड आप सभी को ऑल the best. इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, तभी सभी एस्पिरेंट और स्टूडेंट्स को पता चल पाएगा कि इंपॉर्टेंट डेट्स क्या हैं। So good luck, thank you.